हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है write the following number in decimal. इनको हमें लिखना Decimal में। देखो हमारा कितना है थ्री अपॉन टेन, ये न्यूमरेटर है, ये डिनोमिनेटर। हमें डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर क्या करना है, डिवाइड करना है। तो इसे टेन से हम डिवाइड करेंगे किसको, थ्री को। भाई टेन तो बहुत बड़ा है, थ्री बहुत छोटा है। हम क्या लगाते हैं यहाँ, Decimal लगाते हैं। Decimal लगते हैं यहाँ कितना बढ़ता है, एक जीरो बढ़ जाता है। अब टेन की टेबल थर्टी तक बोल सकते हैं, टेन थ्री जे कितना हो जाएगा, थर्टी। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, पॉइंट थ्री। चाहे आप यहाँ जीरो लगा सकते हैं, जीरो पॉइंट थ्री हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऐसे हमारा देखो फाइव अपॉन कितना है, टेन है। भाई टेन से डिवाइड करेंगे किसको, फाइव को। यहाँ पॉइंट लगाएंगे, यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ जैसे हम Decimal लगाए पॉइंट भी बोल सकते हैं, Decimal या पॉइंट, यहाँ जीरो बढ़ जाएगा। टेन फाइव से कितना हो जाएगा, फिफ्टी। तो हमारा कितना आ जाएगा, point five, okay, zero point five. अब देखो टू अपॉन कितना है हमारा, टेन है। अगर आप डिवाइड नहीं करना चाहते, शॉर्ट में कैसे करेंगे, ये हमारे कितना है, जीरो है, एक जीरो है, एक डिजिट के आगे पॉइंट लगेगा। तो एक डिजिट क्या है, टू है ना, तो टू के आगे क्या लग जाएगा, पॉइंट लग जाएगा, ये जीरो। बाय दो ये फाइव अपॉन कितना होता है, हंड्रेड होता है। कितने जीरो थे भाई, दो जीरो है। अब दो जीरो के आगे पॉइंट लगाना है। अब यहाँ तो एक ही डिजिट है फाइव, हम तो कह रहे हैं दो जीरो तो दो डिजिट के आगे लगेगा, तो हम क्या करते हैं, एक डिजिट एक जीरो यहाँ लगाते हैं और यहाँ पे पॉइंट लगा देते हैं। मतलब अब दो डिजिट हो गए ना, वन और टू, इसके आगे पॉइंट लग गए। ओके, देखो वन अपॉन टेन है, तो एक जीरो एक डिजिट के आगे पॉइंट, तो यहाँ पे point. Okay, nine upon ten है, एक डिजिट के आगे पॉइंट, तो पॉइंट नाइन हो जाएगा। एट अपॉन टेन है, एक डिजिट के आगे पॉइंट, पॉइंट एट हो जाएगा। बाय तो यहाँ eight five six upon hundred होता है। भाई कितने जीरो हैं, दो जीरो हैं, तो दो डिजिट के आगे वन और टू, तो एट पॉइंट फोर सिक्स हो जाता है। ओके।